हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल jacpur पे। बच्चों आज के इस वीडियोस में हम करने वाले हैं क्लास फाइव का हमारी दुनिया का पार्ट तीन। ठीक है बच्चों, जिसका हम लोग Part-1 करेंगे और चैप्टर का नाम है बच्चों बदला बसेरा। ठीक है बच्चों, तो उम्मीद करते हैं कि आपको आज का ये वीडियोस काफ़ी पसंद आएगा। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे यदि आप हमारे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, साथ ही साथ घंटी के बेल आइकन को ज़रूर से दबाइए, जिससे होता यह है कि आपके लिए कोई भी वीडियोस बनता है तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाता है। बच्चों कल हम लोगों ने आपके, आपके लिए कुछ वोटिंग कराए थे कि कल आप लोगों के लिए जो वोटिंग हुआ था उसमें हमने कहा था, आपसे पूछा था कि कल रविवार को क्लास फाइव का वीडियोज़ आएगा, आप हमें बताएं कि किस विषय पर आपको वीडियो चाहिए। तो बच्चों आप लोगों ने इस पर काफ़ी सारा वोट किया। वोट करने के बाद हम आपको ये इस नतीजे पर पहुँचे हैं। देखिए सबसे पह-, सबसे ज़्यादा वोट जो आपका आया था वो हमारी दुनिया पे ही आया था। आप लोगों ने जो वोटिंग किया था बच्चों वो तो हमारी दुनिया पे 58% वोटिंग किया था आप लोगों ने। ठीक है, और सबसे कम रहा था हिंदी इंग्लिश के ऑब्जेक्टिव पर, तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पे काफ़ी कम वोटिंग रहा। उसके बाद आपका इंग्लिश पे 17% और हिंदी पे 17% वोटिंग रहा। तो सबसे ज़्यादा वोटिंग रहा हमारी दुनिया पे, इसीलिए हम आपके लिए हमारी दुनिया का जो है आज लेकर के आए हैं वीडियोस जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। ठीक है बच्चों, तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं हम आज का क्लास। बच्चों हमारा जो पहला सवाल है, ध्यान से देखिएगा। आज का जो हमारा पहला सवाल है इसमें कहा जा रहा है कि समलू भीड़ में भी रहकर, समलू भीड़ में भी रहकर, समलू भीड़ में रहकर भी अकेला महसूस कर रहा था। ठीक है, समलू भीड़ में रहकर भी अकेला महसूस कर रहा था, क्या तुम्हारे साथ भी ऐसा कभी हुआ है? ये आपका सवाल है। ठीक है बच्चों, तो चलिए इसके जवाब को देख लेते हैं। बच्चों इसके जवाब में आपको लिखना है, हाँ कभी-कभी ऐसा महसूस होता है। हाँ कभी-कभी ऐसा महसूस होता है जब भीड़ में भी अकेलापन लगता है। ठीक है बच्चों, हाँ कभी-कभी ऐसा महसूस होता है जब भीड़ में भी अकेलापन लगता है, क्योंकि उस भीड़ में कोई अपना नहीं होता है, क्योंकि उस भीड़ में भी कोई अपना नहीं होता है। तो ये था आपका आंसर बच्चों। आप इसे अपने कॉपी पे, अपने नोटबुक पे नोट कर लें या फिर स्क्रीनशॉट ले लें। ठीक है बच्चों, तो चलिए हम अपने अगले सवाल पे चलते हैं। बच्चों हमारा अगला सवाल है कि अपनी जगह छोड़कर दूर नहीं, दूर नहीं, नहीं, दूर नहीं होगा। ठीक है बच्चों, दूर नई जगह, ठीक है, यहाँ पे नहीं होगा, दूर नई जगह जाकर रहना कैसा लगता होगा, यानी अपनी जगह छोड़कर दूर नई जगह जाकर रहना कैसा लगता होगा। चलिए इसके आंसर को देखते हैं बच्चों।
अपनी जगह छोड़कर दूर नई जगह जाकर रहना थोड़ा सा अजीब लगता होगा। अपनी जगह छोड़कर दूर नई जगह, क्या बच्चों, दूर नई जगह जाकर जाकर रहना थोड़ा अजीब लगता होगा और अकेलापन महसूस होता है। कैसा लगता है बच्चों? अपनी जगह छोड़कर दूर नई जगह जाकर रहना थोड़ा अजीब लगता है और अकेलापन महसूस होता है। तो ये था उसका आंसर बच्चों। इसे आप नोट कर सकते हैं अपने कॉपी पे या फिर नोटबुक पे। ठीक है बच्चों, चलिए अपने अगले सवाल पे चलते हैं। बच्चों हमारा अगला सवाल है कि समलू जैसे परिवार बड़े शहरों में क्यों आते होंगे? समलू जैसे परिवार बड़े शहरों में क्यों आते होंगे? चलिए इसके जवाब को जान लेते हैं। बच्चों इसका आंसर में आपको लिखना है कि समलू जैसे परिवार बड़े शहरों में रोजी रोटी पाने के लिए जाते होंगे। किस लिए बच्चों? रोजी रोटी पाने के लिए, यानी कि कमाने के लिए, खाने के लिए, ठीक है, रोज़गार पाने के लिए। तो समलू जैसे परिवार बड़े शहरों में रोजी रोटी पाने के लिए जाते होंगे। चलिए हम अगले सवाल पे चलते हैं। बच्चों हमारा अगला सवाल है, क्या तुमने ऐसे बच्चों को देखा है जो काम पर भी जाते हैं? ठीक है, क्या तुमने ऐसे बच्चों को देखा है जो काम पर भी जाते हैं? चलिए इसके जवाब को जान लेते हैं कि हाँ, हमने ऐसे बहुत से बच्चों को देखा है जो काम पर जाते हैं। हाँ, हमने ऐसे बहुत से बच्चों को देखा है जो काम पर जाते हैं। नेक्स्ट सवाल है हमारा, यह बच्चे किस प्रकार के काम करते हैं, इन्हें यह काम क्यों करना पड़ता है? ठीक है बच्चों, सवाल है हमारा कि ये बच्चे किस प्रकार के काम करते हैं, इन्हें यह काम क्यों करना पड़ता है? बच्चों इसका जवाब है कि ये बच्चे ज़्यादातर होटलों और लोगों के घरों में बर्तन धोने और साफ़ सफाई का काम करते हैं। यह बच्चे ज़्यादातर होटलों और लोगों के घरों में बर्तन धोने और साफ़ सफाई का काम करते हैं। इन्हें यह काम घर की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए करना पड़ता है। इन्हें यह काम घर की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए करना पड़ता है। ठीक है बच्चों, उम्मीद करते हैं कि आपको इसका जवाब समझ में आ गया है। इसके जवाब को आप अपने कॉपी पे नोट कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, चलिए अब हम इसके अगले सवाल पे चलते हैं। बच्चों हमारा जो अगला सवाल है इसमें कहा जा रहा है कि इस तरह के बच्चे कैसे अपनी पढ़ाई करते होंगे। इस तरह के जो बच्चे होते हैं जो दूसरे के घरों में जाते हैं, काम करते हैं और उसका सारा वक्त काम करने में ही गुजर जाता है, तो इस तरह के जो बच्चे होते होंगे वो अपनी पढ़ाई कैसे करते हैं? चलिए इसके जवाब को जान लेते हैं। बच्चों इस तरह के जो बच्चे होते हैं, इस तरह के ज़्यादातर बच्चे पढ़ाई नहीं कर पाते हैं। सबसे पहली बात होती है कि इस तरह के जो बच्चे होते हैं वो पढ़ाई नहीं कर पाते हैं। और जो बच्चे पढ़ाई करना चाहते हैं वो अपने लिए थोड़ा बहुत वक्त निकाल लेते हैं। यानी कुछ बच्चे जो होशियार होते हैं बच्चों, वो काम करके आने के बाद थोड़ा सा वक्त निकाल लेते हैं और उसी वक्त में पढ़ भी लेते हैं। ये कुछ होनहार बच्चों की निशानी होती है। दूसरी बात, जिनके मालिक दयालु होते हैं वे उन्हें कुछ पढ़ा लिखा देते हैं। जिनके मालिक दयालु होते हैं वे उन्हें कुछ पढ़ा लिखा देते हैं। ठीक है बच्चों, तो उम्मीद करते हैं आपको आज का ये क्लास बिल्कुल पसंद आया है। क्लास पसंद आया है तो एक लाइक तो बनता है, जल्दी से वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। चैनल पे सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, hamare chainal को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है बच्चों, और हमें comment करके बताइए आपको ये क्लास कैसा लगा। ठीक है बच्चों, मिलते हैं हम अपने अगले क्लास में। Thank you.